हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 30 अप्रैल 2019 और यह हमारी 141वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसे आप टिक करके इसका आंसर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में रमा सेन गुप्ता पॉल का निधन हुआ, ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका सही ऑप्शन है पर्वतारोही। ये एक पर्वतारोही है। रमा सेन गुप्ता का हाल ही में कलकत्ता में निधन हुआ। इन्होंने 1975 में महिलाओं के साथ गढ़वाल हिमालय में केदारनाथ डैम पर विजय प्राप्त की थी। तो दोस्तों, आपको इतना रमा सेन गुप्ता पॉल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश दास्ता विरोधी प्रोडक्ट के लिए फंड प्रदान करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है ब्रिटेन। हाल ही में ब्रिटेन दास्ता विरोधी प्रोडक्ट के लिए फंड प्रदान करेगा। दोस्तों, आधुनिक दास्ता नमोन्वेष फंड द्वारा दास्ता को रोकने कार्य किया जाता है। हाल ही में ब्रिटेन ने इस फंड को 4 मिलियन डॉलर देने की घोषणा की है। दोस्तों, अब यह घोषणा ब्रिटेन ने की है तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है ब्रिटेन को दर्शाती है। ब्रिटेन के जो कंट्री हैं वो हैं इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, और इसकी जो सबसे लार्जेस्ट सिटी है वह है लंदन। तो दोस्तों, इतना आपको ब्रिटेन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय हाइड्रोलिक पावर कॉरपोरेशन ने किस सेना के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है भारतीय थल सेना। हाल ही में भारतीय थल सेना के साथ मिलकर राष्ट्रीय हाइड्रोलिक पावर कॉरपोरेशन ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। हाल ही में इस समझौते के तहत एनएचपीसी यानी राष्ट्रीय हाइड्रोलिक पावर कॉरपोरेशन चीन और पाकिस्तान के साथ लगने वाली सीमा के निकट गोला बारूद रखने के लिए भंडारण के लिए सुरंगों का निर्माण करेगी। दोस्तों, प्रेजेंट में भारतीय सेना गोला बारूद को जमीन पर रखती है, जिसे दुश्मन सैटेलाइट आसानी से ढूंढ लेते हैं, पर सुरंग बनने के बाद इन्हें ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं भारतीय थल सेना की। तो आपको बता दें इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1895 में की गई थी। थल सेना का हेडक्वार्टर दिल्ली में है। इसके जनरल हैं बिपिन रावत और आपको इसका मोटो याद रखना है। भारतीय थल सेना का मोटो है सर्विस बिफोर सेल्फ। तो इतना आपको भारतीय थल सेना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस टीम ने ला लीगा फुटबॉल लीग जीती है? तो इसका सही ऑप्शन है बार्सिलोना। हाल ही में बार्सिलोना ने ला लीगा फुटबॉल लीग जीती है। दोस्तों, पिछले 11 सीजन में बार्सिलोना का यह आठवां खिताब है। आपको बता दें, बार्सिलोना क्लब की स्थापना 29 नवंबर 1899 में की गई थी। अब बात करते हैं ला लीगा लीग की, तो आपको बता दें इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी और यह लीग स्पेन में खेली जाती है। दोस्तों, सबसे अधिक गोल इस लीग में लियोनेल मेसी ने किए हैं। आपको बता दें, ला लीगा फुटबॉल टीम में खेलने वाली कुछ इंपॉर्टेंट टीमों के नाम तो Real Madrid, Real Betis, Atletico Madrid, Levante और बेलेशिया, ये सभी मुख्य टीमें हैं ला लीगा लीग की। तो दोस्तों, इतना आपको ला लीगा फुटबॉल लीग के बारे में याद रखना है। हाल ही में किस देश में दुनिया के सबसे ऊंची हाईवे टनल शुरू हुई है? जिसका सही ऑप्शन है तिब्बत। हाल ही में तिब्बत में दुनिया की सबसे ऊंची हाईवे टनल शुरू हुई है। यह टनल 5.7 किलोमीटर लंबी है। मिला माउंटेन में समुद्र की सतह से 4750 मीटर ऊंचाई पर बनाई गई है। इससे मिला माउंटेन की दूरी 18 किलोमीटर से घटकर 5.7 किलोमीटर पर रह गई है। इसके निर्माण में 38,500 करोड़ रुपए का खर्च आया है। तो दोस्तों, इतना आपको इस टनल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में डोर टू डोर कचरा कलेक्शन के लिए रियल टाइम मॉनिटरिंग सिस्टम का उपयोग कहाँ शुरू हुआ है? जिसका सही ऑप्शन है sagar. हाल ही में sagar में डोर टू डोर कचरा कलेक्शन के लिए यह रियल टाइम मॉनिटरिंग सिस्टम उपयोग किया जा रहा है। sagar में स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत हर घर में जल्द ही स्मार्ट चिप लगाई जाएंगी। इन चिप के जरिए कंट्रोल रूम में बैठे कर्मचारी पता लगा सकेंगे कि आपके घर कचरा गाड़ी पहुंची है या नहीं। अब ये real time monitoring system Sagar में लागू हुआ है, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट sagar जिले के बारे में बता दें। Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय sagar में ही स्थापित किया गया है। एरण में सती का प्रथम साक्ष्य लिखित साक्ष्य देखने को मिलता है। दोस्तों, नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी sagar में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको sagar जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में कहाँ बासठवीं national championship big bore rifle स्पर्धा आयोजित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर में बासठवीं national championship big bore rifle प्रतिस्पर्धा आयोजित की गई है। यह प्रतियोगिता सेना की आर्मी मार्क्समैनशिप यूनिट द्वारा आयोजित की जाती है। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इंदौर के बारे में बता दें। इंदौर में।
इंदौर को व्यावसायिक राजधानी कहा जाता है। मिनी मुंबई, इंद्रपुर और अहिल्या नगरी के नाम से भी इंदौर को जाना जाता है। राला मंडल वन्यजीव अभ्यारण्य भी इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों, देश का ऐसा पहला शहर है जहां आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित की गई है। गेहूं अनुसंधान केंद्र और प्रदेश का एकमात्र डेंटल कॉलेज भी इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों, आपको बता दें, राज्य का एकमात्र नर्सिंग महाविद्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों, चंबल नदी का उद्गम स्थल MadhyaPradesh के महू से भी हुआ है, जो इंदौर में स्थित है और महू में ही भीमराव अंबेडकर की जन्म स्थली है। तो दोस्तों, इतना आपको इंदौर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 24 अप्रैल। हाल ही में 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस मनाया गया है। यह दिवस संविधान के अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तिहत्तरवें संशोधन पारित किए जाने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। दोस्तों, इसी दिन ग्रामीण, तहसील और जिला स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी। आपको बता दें, राजस्थान के नागौर जिले में उन्नीस सौ उनसठ में पहली बार पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई थी। तो दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इतना आपको राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, MadhyaPradesh में इन्वेस्टर समिट कब आयोजित की जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है अक्टूबर। अक्टूबर में MadhyaPradesh में इन्वेस्टर्स समिट आयोजित की जाएगी। दोस्तों, इसका आयोजन इंदौर में ही किया जाएगा। इस समिट का मुख्य उद्देश्य MadhyaPradesh 2030, 2030 पर फोकस करना है। इसमें देश के अलावा विदेशी बड़ी कंपनियां भी शामिल होंगी। इसका नया नाम भी हाल ही में रखा गया है। यह समिट 18, 19 और 20 अक्टूबर माह में 3 दिन तक चलेगा। तो आपको इतना इस इन्वेस्टर समिट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्णिमा अलंकरण समारोह MadhyaPradesh में कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है khandva. khandva में पूर्णिमा अलंकरण समारोह आयोजित किया गया है। यह अलंकरण कन्या भ्रूण हत्या रुकवाने, सेवा कार्य, स्वास्थ्य सेवा, वृद्धाश्रम सेवा, जीव दया आदि के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने को दिया जाता है। दोस्तों, अब बात आई है khandva जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट khandva के बारे में बता दें। khandva में चार कुंड स्थित हैं। इनके नाम है सूरज कुंड, पदम कुंड, भीम कुंड और रामेश्वर कुंड। दोस्तों, धूनी वाले की समाधि, तुलजा भवानी मंदिर, नवचंडी देवी धाम, संभवनाथ मंदिर और ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग, ये भी khandva के प्रसिद्ध मंदिर हैं। दोस्तों, 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ओमकारेश्वर में एक ज्योतिर्लिंग स्थित है।
khandva में ही नर्मदा नदी पर इंदिरा sagar बांध परियोजना बनाई गई है और किशोर कुमार की जन्मस्थली भी khandva ही है। तो दोस्तों, इतना आपको khandva जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में मतदान करने वालों के लिए मुफ्त इलाज का शिविर रखा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। हाल ही में जबलपुर में मतदान करने वालों के लिए मुफ्त इलाज का शिविर रखा गया है। दोस्तों, इस शिविर में मतदान करने वालों और मतदाता को प्रेरित करने के लिए मुफ्त इलाज और जांच की जाएगी। दोस्तों, अब बात आई है जबलपुर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जबलपुर जिला के बारे में बता दें। जबलपुर को त्रिपुरी और महाकौशल के नाम से भी जाना जाता है। MadhyaPradesh की सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है और MadhyaPradesh का दूसरा सबसे बड़ा जिला है जबलपुर। भारत का पहला झंडा सत्याग्रह है 1923 में जबलपुर में ही शुरू हुआ था। दोस्तों, मदन महल, संग्राम sagar, रानी दुर्गावती की समाधि, भेड़ाघाट, रूपनाथ अभिलेख और धुआंधार जलप्रपात, ये सभी पर्यटन स्थल हैं जबलपुर के। भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र भी जबलपुर में ही बनाया गया है। Madhya Pradesh table tennis association और MadhyaPradesh बैडमिंटन एसोसिएशन का मुख्यालय जबलपुर में ही स्थित है और MadhyaPradesh का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज जो उन्नीस सौ सैंतालीस में बनाया गया था वह जबलपुर में ही स्थित है। दोस्तों, तो इतना आपको जबलपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेत सड़क योजना बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है MadhyaPradesh. MadhyaPradesh खेत सड़क योजना बनाने वाला देश का पहला राज्य है। हर ग्राम पंचायत में एक सड़क से खेत समूहों को जोड़ा जाएगा, ऐसी योजना है खेत सड़क योजना। दोस्तों, अब बात आई है MadhyaPradesh की, तो आपको मैप में MadhyaPradesh के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है MadhyaPradesh को दर्शाती है। MadhyaPradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। MadhyaPradesh का मुख्यमंत्री है कमलनाथ और MadhyaPradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको MadhyaPradesh के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।